नमस्कार, स्वागत है आपका NJP rewari पर। मैं हूं आपके साथ कोमल राव। आखिर नींद टूट गई। NJP rewari के मंच से आवाज़ उठाई गई तो अधिकारी जाग गए और delhi jaipur highway पर SAHBI BAIRAJ से रेवाड़ी की ओर आने वाली आधा किलोमीटर की सड़क का नवीनीकरण कर दिया। अब रेवाड़ी रोड को नेशनल हाईवे 48 से जोड़ने वाली इस छोटी सी सड़क पर हिचकोले नहीं लगते। समस्या उठाने के अगले दिन ही रात को निर्माण कार्य शुरू कर दिया गया। आज इस सड़क पर सरपट वाहन दौड़ रहे हैं। बता दें कि यह छोटी सी सड़क प्रतिदिन हजारों यात्रियों के लिए एक बड़ी आफत बनी हुई थी। बैराज के पुल से उतरते ही लगभग आधा किलोमीटर की सड़क इतनी जर्जर हालत में हो चुकी थी कि यह कहना मुश्किल था कि सड़क में गड्ढे हैं या गड्ढों में सड़क। NJP चैनल पर डराती है अधिकारियों की अकड़ और जर्जर डरावनी सड़क। थंबनेल के साथ हमने न मोदी मनोहर का डर, न गडकरी और राव की चिंता, लावारिस छोड़ी सड़क शीर्षक से समस्या को सामने रखा था। निरंकुश हो चुकी अफसरशाही पर इससे कुछ अंकुश लगा और अधिकारियों ने अपनी जिम्मेदारी समझते हुए इस सड़क का निर्माण करवा दिया। इसके साथ ही हजारों लोगों को राहत मिल गई है। यह बता दें कि इस सड़क का काम वर्षों से इसलिए अटका था क्योंकि अफसरशाही यही तय नहीं कर पाई थी कि यह सड़क किस विभाग के अधिकार क्षेत्र में आती है। केंद्रीय मंत्री rao inderjit singh ने इस मामले को गंभीरता से लिया था और nitin gadkari का ध्यान इस बारे में आकर्षित किया था। इस बीच पूर्व केंद्रीय मंत्री hukmdev narayan yadav ने भी संबंधित अधिकारियों को उनका कर्तव्य याद दिलाया था। खैर, देर आए दुरुस्त आए, अब लोगों को राहत तो मिल ही गई है। आप वीडियो में पहले और अब की स्थिति को देखकर अनुमान लगा सकते हैं कि अगर सड़क किनारे बेतरतीब खड़े पेड़ों की बिना नुकसान पहुंचाए छंगाई करवाई जाए और यहां पर लाइट की व्यवस्था करवा दी जाए तो यह सड़क अंधेरे के कारण डरावनी भी नहीं रहेगी।